हेलो गाइस, इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ इस हेयर मास्क को किस तरह से यूज़ करते हैं इसका रिव्यू शेयर करूंगी और किस तरह से आप घर पे एक केराटिन लुक पा सकते हैं इस हेयर मास्क को यूज़ करके, वो भी मैंने दिखाया है। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। यहाँ पे मेरे पास है वोलुमिना ऑर्गेनिक्स का banana nourishing hair mask with keratin and argan oil. ये प्रोडक्ट सल्फेट फ्री है, पैराबिन फ्री है, mineral oil and colour free है। इसको हर कोई यूज़ कर सकता है, चाहे आप गर्ल्स है या बॉयज़। ये एक यूनिसेक्स प्रोडक्ट है। इसको आप कलर ट्रीटेड हेयर पर भी यूज़ कर सकते हैं। ये hair mask normal to dry hair के लिए है और इसको आप as a hair spa cream की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। ये हेयर मास्क डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है, क्रुएल्टी फ्री है, G M P certified है एंड 100% नेचुरल एक्टिव्स है। इसमें एक स्ट्रॉन्ग फ्रूटी स्मेल है जो कि हेयर वॉश करने के बाद वो ऑलमोस्ट चला जाता है और इसका प्राइस है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़। इसका सेल्फ लाइफ है टू ईयर। मैंने इसको नायका से परचेज़ किया था और उस टाइम पे नायका पे काफ़ी ज़्यादा ऑफर चल रहा था, तो अराउंड मुझे टू हंड्रेड रुपीज़ इसका पड़ा है। तो काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में ये आपको मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी है और इसका क्वांटिटी है वन ट्वेंटी एम एल। तो अगर आपकी हेयर लेंथ जो है मेरी तरह है तो आपको ये पूरा डब्बा एक बार में ही ख़त्म हो जाएगा, मतलब वन एप्लीकेशन में ये पूरा डब्बा आपका ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अगर आपकी हेयर लेंथ मेरे से छोटी है तो आपको, आप इसे दो बार यूज़ कर सकते हैं। इसके बैक साइड पे आपको इसके फुल इंग्रेडिएंट लिस्ट एंड इसको किस तरह से यूज़ करते हैं वो दिखने को मिल जाएगा। इस प्रोडक्ट को आप स्कैल्प पर यूज़ नहीं कर सकते हैं, इसको सिर्फ आप रूट टू लेंथ आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस प्रोडक्ट को बिल्कुल भी आप स्कैल्प पर यूज़ मत कीजिएगा क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा केमिकल भी यूज़ हुआ है जो कि आपके हेयर के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। इस हेयर मास्क को आप दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं, आप इसे keratin treatment की तरह भी यूज़ कर सकते हैं एंड इसको हेयर स्पा की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो में मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया है कि इसको अगर मैं keratin treatment की तरह यूज़ करती हूँ तो इससे मेरे हेयर में क्या इफेक्ट आता है, तो वही मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। केराटिन जब आप पार्लर में करते हैं तो उसमें क्या होता है, आपके हेयर जो है कम्प्लीटली स्ट्रेट नहीं होते हैं, थोड़ा बहुत आपका हेयर मैनेजेबल हो जाता है, आपके हेयर जो है डिटेंगल करने में आपको मदद होता है, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है आपके हेयर और आपके हेयर काफ़ी ज़्यादा फ्रिज फ्री हो जाता है। तो सेम यही इस मास्क के साथ मैं आप लोगों को करके दिखाऊंगी कि इसका रिजल्ट क्या आता है। जब भी मैं शैम्पू करती हूँ, शैम्पू करने के दो दिन बाद से अगर मैं प्रॉपर हेयर वॉश नहीं करती हूँ तो मेरे स्कैल्प में से ऑयल छोड़ना स्टार्ट हो जाता है और मेरे स्कैल्प जो है काफ़ी ज़्यादा ऑयली दिखता है, लेकिन मेरे लेंथ जो है काफ़ी ज़्यादा ड्राई दिखते हैं। तो अब मैं यूज़ करूँगी ये वाला हेयर मास्क, लेकिन इसको यूज़ करने से पहले आपको हेयर को अच्छे से वॉश करना है, यानी कि शैम्पू करनी है कोई भी सल्फेट फ्री शैम्पू से। तो मैंने अच्छे से शैम्पू कर लिया है और शैम्पू करने के बाद आप देख सकते हो मेरे हेयर काफ़ी ज़्यादा अच्छे हो गए हैं। मैंने कोई भी इस टाइम पे कंडीशनर या फिर सीरम वगैरह यूज़ नहीं किया है। अभी आप लोग देख सकते हो कि मेरे हेयर जो है काफ़ी अच्छे से ड्राई हो चुके हैं और मेरा जो हेयर है वो वो भी है। तो इस टाइम पे मैं अपने हेयर को अच्छे से डिटेंगल करके दोनों पार्ट में डिवाइड कर लूँगी।
A few moments later.
Hair को अच्छे से डिटेंगल करने के बाद साइड पे मैंने हेयर स्ट्रेटनर को चार्जिंग पे लगा दिया है। अभी मैं इस क्रीम को यूज़ करूँगी और ये क्रीम जो है काफ़ी थिक है, वाइट कलर का एक थिक क्रीम है, आप लोग देख ही सकते हो। और इस क्रीम को मैंने पहले एक बार यूज़ किया है, जस्ट मैंने अपने फ्रंट के हेयर पे मैंने यूज़ किया था और उस दिन मैंने जस्ट जिस तरह से नॉर्मल यूज़ करते हैं डैम्प हेयर में उसी तरह से जस्ट यूज़ किया था और मैंने कुछ नहीं किया था। तो आज मैं प्रॉपर तरीके से आप लोगों को करके दिखा रही हूँ। तो अभी मैं अपने हेयर को छोटे छोटे सेक्शन में डिवाइड करूँगी ताकि मुझे हेयर स्ट्रेटनिंग करने में इजी हो। और ये जो हेयर स्ट्रेटनिंग है बहुत ही बकवास है, <laughs> मैंने बहुत पहले परचेज़ किया था, बिल्कुल भी वर्क नहीं करता है अच्छे से। काफ़ी बार चलाने के बाद हेयर जो है स्ट्रेट होता है, तो इसी से मैं आज काम चला लूँगी। तो हेयर को इस तरह से मैं स्ट्रेट कर रही हूँ और स्ट्रेट करने के बाद मैं थोड़ा सा हेयर को कूल डाउन होने के लिए छोड़ दूँगी। तो आप देख सकते हो मेरे हेयर जो है थोड़े बहुत स्ट्रेट हो चुके हैं, काम चलाने के लायक। <laughs> और अभी मैं इसको थोड़ा सा कूल डाउन होने के लिए छोड़ दूँगी, तब तक मैं दूसरे सेक्शन को मैं स्ट्रेट कर रही हूँ। स्कैल्प से थोड़ा सा डिस्टेंस रख के थोड़ा थोड़ा क्रीम लेके मैं पूरे अच्छे से हेयर में इसको अप्लाई करती जाऊँगी और इस तरह से दोनों हाथों से अच्छे से इसको आपको ए, मतलब इस तरह से करना है जैसे मैं आप लोगों को करके दिखा रही हूँ। तो इस तरह से दोनों हाथों से इसको आपको रब करनी है ताकि क्रीम जो है अच्छे से पूरे हेयर पे अच्छे से स्प्रेड हो जाए। पार्लर वगैरह में आपने देखा ही होगा जिस तरह से वो लोग अपने हेयर को अच्छे से रब करते हैं। तो इसी तरह से आप स्ट्रेट करते हुए मतलब हेयर को स्ट्रेट रख के आप इस तरह से क्रीम को लगाते जाइए। तो इसी तरह से मैंने पूरे हेयर पे अच्छे से क्रीम को लगा लिया है। अभी जो है पतली सी मेरे पास जो कोम है उससे मैं अच्छे से कोम कर लूँगी ताकि हेयर जो एकदम बिल्कुल भी स्ट्रेट रहे और अच्छे से ये क्रीम पूरी तरीके से स्प्रेड हो जाए। और इसी तरह से कोम करके मैंने इसको छोड़ दिया है। सेम यही प्रोसेस मैं कंटिन्यू करूँगी मेरे एक साइड के हेयर के लिए।
तो ऑलमोस्ट मैंने एक साइड के हेयर को कवर कर लिया है, जस्ट मैं अभी फ्रंट के हेयर पर इसको अप्लाई कर रही हूँ। अच्छे से एक साइड को कंप्लीट करने के बाद मैंने इस तरह से कोम कर लिया है ताकि मेरे हेयर जो है जितना पॉसिबल हो सके स्ट्रेट रहे और क्रीम जो है अच्छे से स्प्रेड हो जाए। तो मैंने अच्छे से इसको एकदम स्ट्रेट करके हेयर को कोम करके मैंने छोड़ दी है। अभी मैं नेक्स्ट मतलब दूसरे साइड को मैं कंप्लीट करूँगी, लेकिन इस साइड में मैं कोई भी हेयर स्ट्रेटनिंग नहीं चलाऊँगी। सेम तरीके से इस साइड पे भी मैं लगाती जाऊँगी। तो मैं थोड़ा-थोड़ा क्रीम लेके और अच्छे से इसको स्प्रेड कर रही हूँ और इवनली ताकि स्प्रेड हो इसलिए मैंने छोटे-छोटे सेक्शन ली है। सेम आप भी छोटे-छोटे सेक्शन लेकर ही इस क्रीम को लगाइएगा ताकि आपको एक अच्छा सा रिजल्ट मिले। तो इस तरह से मैं सेम तरीके से जस्ट कोम करके इसको छोड़ दूँगी। तो इस तरह से मैं पूरे हेयर को कंप्लीट कर रही हूँ। तो पूरे हेयर पे अच्छे से इसको लगाने के बाद मैंने दो साइड के हेयर को कोम करके स्ट्रेट कोम करके छोड़ दी है। और अगर आप केराटिन से थोड़ा बहुत स्ट्रेटनिंग लुक चाहते हैं तो आपको हेयर को टाई अप नहीं करना है, ना ही आपको इसको फोल्ड करना है, ना ही आप किसी रैपर से रैप करेंगे। तो इसी तरह से आप हेयर को 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। 10 से 15 मिनट छोड़ने के बाद मैंने जस्ट नॉर्मल हेयर वॉश किया था और नेक्स्ट डे मैंने शैम्पू एंड कंडीशनिंग की थी। तो ये जो आप देख रहे हो ये नेक्स्ट डे का रिजल्ट है। इस दिन मैंने कोई भी सीरम वगैरह यूज़ नहीं किया था और विदाउट सीरम के मैं दिखाना चाहती थी, क्योंकि सीरम आप जब लगाते हो तो आपके हेयर जो है वैसे ही काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी दिखते हैं। तो आप देख सकते हो मेरे हेयर में कोई भी शाइन नहीं है। शाइनी ये जो पैक है बिल्कुल भी हेयर को शाइनी नहीं करता है, बट मेरे हेयर जो है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हो गए हैं, सॉफ्ट लग रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा डिटेंगल हो गए। बहुत बहुत ही ईजीली मैं अपने हेयर को डिटेंगल कर पा रही हूँ और काफ़ी ज़्यादा मैनेजेबल हो गए, फ्रीजी नहीं है बिल्कुल भी। और दोनों साइड के हेयर में आप एक विजिबल डिफरेंस देख रहे हो, जो कि है जिस साइड पे मैंने स्ट्रेटनिंग चला के हेयर को मैं ये क्रीम लगाया था उस साइड के हेयर मेरे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट है, और जिस साइड पे मैंने कोई भी हेयर स्ट्रेटनिंग नहीं चलाया था और डायरेक्ट मैंने इस क्रीम को यूज़ किया था तो उस साइड के हेयर जो है मेरे नेचुरल जिस तरह के वेवी हेयर है वो है। तो ये जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी एक क्रीम मैं बोलूँगी कि अगर आप थोड़े बहुत स्ट्रेटनिंग लुक चाहते हैं अपने हेयर में और वो भी इस बहुत ही अफोर्डेबल एक केराटिन क्रीम के साथ, तो इस क्रीम को आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं।
आफ्टर हेयर वॉश मैंने कोई भी स्ट्रेटनिंग टूल यूज़ नहीं किया है, तो अगर आप हेयर स्ट्रेटनिंग टूल यूज़ करेंगे आफ्टर वॉश तो मे बी ये जो हेयर स्ट्रेटनिंग का जो लुक है वो आपको और भी ज़्यादा दिखने को मिलेगा। तो आई होप मेरा ये रिव्यू वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। तो मिलती हूँ किसी और वीडियो के साथ, टिल then bye bye.